हेलो दोस्तों, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Pharmacy Power में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं dexorange capsule के बारे में। Dexorange capsule एक हेमेटेनिक कैप्सूल है, बोले तो न्यूट्रिशन सप्लीमेंट है, जिसमें ferric ammonium citrate, vitamin B twelve, folic acid and zinc sulphate already present रहता है। Dexorange capsule की प्राइस की बात करते हैं तो एक सौ सत्तर रुपया होता है और आपको तीस कैप्सूल इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। ये शीशी का जो बोतल इसमें तीस कैप्सूल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और ये जो कैप्सूल है Dexorange capsule, ये फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा ये मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। दोस्तों, आप जानते हैं जो Dexorange capsule है इसका उपयोग किस लिए किया जाता है, क्या डोज होता है और इन इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे। बस मेरे वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार का वीडियो मेरे चैनल पर मिलता रहेगा। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं Dexorange capsule के उपयोग के बारे में। Dexorange capsule का उपयोग खून बढ़ाने में किया जाता है, खून की कमी रहने में भी किया जाता है, विटामिन की कमी, फोलिक एसिड की कमी, आयरन की कमी, भूख नहीं लगना, कमजोरी जैसा महसूस होना, मतलब इस तरह के प्रॉब्लम के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। साथ में चक्कर आना, बीमारी के कारण कमजोरी महसूस होना, खाना खाने के बाद शरीर में नहीं लगना, इस तरह के प्रॉब्लम के लिए Dexorange capsule का उपयोग किया जाता है। और साथ में इसका उपयोग जैसे पेट में कीड़े होने की वजह से खून में कमी हो जाना, इस तरह के प्रॉब्लम के लिए भी ये कैप्सूल का उपयोग किया जाता है Dexorange capsule. और ये जो कैप्सूल है दोस्तों, ये महिलाओं में सबसे ज़्यादा खून की कमी देखी जाती है, तो ये कैप्सूल महिलाओं के लिए सबसे बेस्ट बोल सकते हैं। जैसे पीरियड्स के दौरान खून की कमी हो जाना, प्रेगनेंसी के दौरान हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना, तो ऐसे कंडीशन में ये कैप्सूल यूज़ कर सकते हैं। ये कैप्सूल बहुत ही अच्छा कैप्सूल है। बोले तो आपको बॉडी में जो भी मल्टी विटामिन की कमी रहता है उसे पूरा करने का एक तरफ से भी काम करता है। और ये जो कैप्सूल है ये pregnancy women and breast feeding महिला के लिए पूरा पूरी सेफ है। इसे लेने से कोई भी साइड इफ़ेक्ट या दुष्प्रभाव नहीं दिखता है ऐसे। और ये जो कैप्सूल आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे आसानी से देखने के लिए मिल जाएगा। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही ले सकते हैं, इस क्योंकि एक न्यूट्रिशन सप्लीमेंट है, ये आप डायरेक्ट ले सकते हैं अपने मर्ज़ी से और इसे डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन एक बार अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार भी लेना भी ज़रूरी है दोस्तों।
अब इसके जानते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसका क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिलता है। तो ये कैप्सूल को अगर आप खाली पेट लेते हैं तो आपको नोजिया, वोमिटिंग इस तरह का आपको साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन इस कैप्सूल को आप जब भी लें तो खाना खाने के बाद ही लें। खाना खाने के बाद ये कैप्सूल लेने से आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और ये जो कैप्सूल है आपको दो या तीन बार लेना है, सुबह शाम ये ले सकते हैं। और ये जो कैप्सूल है आपको सिरप में भी देखने के लिए मिल जाएगा, बोले तो डेक्सोरेंज सिरप के रूप में भी देखने के लिए मिल जाएगा। और ये कैप्सूल को आप बच्चों को बिल्कुल भी ना दें, सोलह साल के नीचे वाले बिल्कुल इसे यूज ना करें, क्योंकि बच्चों के लिए एक अलग होता है, जैसे डेक्सोरेंज सिरप होता है जो बच्चों के लिए भी एक अवेलेबल है, आप उसे दे सकते हैं बच्चों के लिए भी। दोस्तों, मेरा आज का वीडियो कैसे लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे Pharmacy Power चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि हेल्थ से रिलेटेड हम हमारे यूट्यूब चैनल पर वीडियो मिलते रहेगा। Thank you, thanks for watching.